Time loop पर आधारित एक फिल्म Netflix पर रिलीज हुई है जिसका नाम है Looop lapeta, जिसमें तीन ओ है और इस लूप में तीन ओ क्यों है इसका मीनिंग शायद आपको मूवी देखने के बाद समझ में आ ही जाएगा। और देखो, इस मूवी को देखने वाले दो किस्म की ऑडियंस होगी, एक जो इसे लॉजिक लगा लगा कर देखेंगे और बोलेंगे क्या मूवी है, और दूसरे बिना लॉजिक के देखेंगे और बोलेंगे क्या मूवी है। तो वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। एक German film run Lola run का ऑफिशियल अडेप्टेशन है ये Looop lapeta. वैसे भी Bollywood के पास अपना कुछ तो बचा है नहीं, तो कोई ना, रीमेक से ही काम चला लेंगे हम, don't worry. तो बात करें मूवी की, दो घंटे दस मिनट की ये मूवी आपको वैसे बोर तो नहीं करेगी फॉर श्योर। बस फिल्म देखकर खत्म कर देने के बाद आपके मन में सवाल रहेगा कि हैं, Time loop का कॉन्सेप्ट था पर वो हुआ कैसे वो तो समझाया ही नहीं। बस एक सत्यवान सावित्री की कहानी इसमें बताई गई है और उसके बाद मुझे पता चला कि अच्छा, इनका नाम सत्या और सावी क्यों रखा गया है। अब इससे ज्यादा बोला तो स्पॉइलर हो जाएगा। पर इस मूवी की स्टोरी लाइन, इसकी सिचुएशनल Comedy, कैरेक्टर्स का Time loop के साथ अलग अलग बिहेवियर, लीड कैरेक्टर्स के अलावा जो सपोर्टिंग कैरेक्टर्स है उनकी जबरदस्त एक्टिंग परफॉर्मेंस, सब कुछ एकदम फास्ट पेस था और मूवी शुरू होकर खत्म कब हो जाती है आपको पता भी नहीं चलेगा। इस मूवी के लीड कैरेक्टर सत्या के हाथ से हुई है एक गड़बड़ और उसे 80 मिनट में 50 लाख रुपए उसके बॉस को वापस करने हैं, पर अब वो पैसे उसके पास नहीं है, जिसकी वजह से वो मुसीबत में है और उसको बचाने का काम करती है उसकी गर्लफ्रेंड सावी। अब ये जो छोटा सा कॉन्सेप्ट है वो इस मूवी में लिटरली तीन बार दिखाया गया है, पर हर बार अलग अलग तरीके से। और जिस तरीके से इस पूरे मूवी में कैमरा एंगल का यूज हुआ है वो अब तक Bollywood फिल्म्स में मुझे बहुत कम दिखाई दिया है, जो कभी कभी बहुत अच्छा लगता था और कभी कभी ऐसा लगता था कि अरे इस सीन को तो नॉर्मली दिखा देते, इतना कैमरा घुसाने की या घुमाने की जरूरत नहीं थी। अब देखो, क्योंकि ये मूवी Netflix पर रिलीज हुई है तो हाँ, गालियां तो है इसमें और किसिंग सीन्स भी है और हल्के फुल्के बेड सीन्स भी, और जो डायलॉग्स है ना भाई साहब, तुम्हारे जी में डी होना चाहिए, समझ रहे हो, दिमाग की मां मत चो। I mean चो के बाद उन्होंने कुछ बोला नहीं है, बस ऐसा ही डायलॉग है, but if you know what I mean, समझ में तो आ ही जाता है ना। वैसे मुझे एक बात समझ में नहीं आई कि बॉयफ्रेंड को बचाना है तो इतना दौड़ना क्यों पड़ता है भाई। टैक्सी ले लो, ऑटो ले लो, और अगर एक टैक्सी वाले ने मना किया है तो दूसरी पकड़ो ना, इतना भी क्या दौड़ना है भाई। और जो इसका फर्स्ट हाफ है वो थोड़ा और फास्ट हो सकता था। सेकंड हाफ से ये मूवी काफी ज्यादा एंटरटेनिंग है क्योंकि वही से Time loop स्टार्ट हो जाता है, बट फर्स्ट हाफ को बिल्डअप करने में ज्यादा टाइम लगा दिया। यानी अगर स्टोरी को सीधा बॉस के अड्डे से ही शुरू कर देते तो भी चल जाता, उनकी बैक स्टोरी दिखाने की कोई जरूरत नहीं थी, उनको पहले से ही गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड दिखा देते तो भी चल जाता। तो ये मूवी कम से कम आधा घंटा और कम हो सकती थी। तो बेसिकली अगर आप सिर्फ एंटरटेनमेंट ही चाहते हो तो हाँ, ये फिल्म आप देख सकते हो, लेकिन सॉरी, बिना लॉजिक के देखना पड़ेगा। मैं दूंगा इस मूवी को 2.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।